ऐसा फ़िल्मों में होता है, लगता है सिस्टम में कुछ ऐसा ही हूबहू हो रहा है। जॉली एलएलबी के बाद अशोक गहलोत जी ने जिस तरीके से ट्रायल कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक के और एडवोकेट्स को ये कहा कि बहुत करप्शन है, जो जजमेंट वो लिख के ले जाते हैं, जजेस वही जजमेंट पे मोहर लगा देते हैं। और फिलहाल तो राजस्थान हाई कोर्ट ने उनके खिलाफ एक कंटेम्प्ट पिटीशन SUO MOTU ले लिया है, लेकिन आज मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ ऑनरेबल जस्टिस आनंद वेंकटेश जी के पास, जिन्होंने एक नहीं दो नहीं लगातार तीन तीन नेताओं को क्लीन चिट मिलने के बावजूद SUO MOTU संज्ञान लिया कि यहाँ लॉ पास हो गया लेकिन न्याय फेल हो गया। वैसे ये पावर बता दें आर्टिकल 142 में केवल कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम कोर्ट को देता है, जैसे बेस्ट बेकरी केस में हमने देखा। लेकिन आज हम जानेंगे section 397, 401 read with article 227 of constitution of India. लगातार रामाचंद्रन के खिलाफ, फिर थंगम थेनारासु के खिलाफ और अब ओ पनीरसेल्वम जो जयललिता के बाद सीएम बने थे तमिलनाडु के, उनके खिलाफ ये एक्शन लेते हुए जस्टिस आनंद वेंकटेश जी ने ये कहा, पूरा सिस्टम एक बहुत ही सिनिस्टर डिजाइन के साथ ये तय करता है कि जब हमारी सरकार होगी तो हम पुलिस को और खासकर डीवीएसी यानी directorate of vigilance and anti corruption department को ये कहेंगे कि अपोजिशन के खिलाफ पीछे पड़ जाओ, उनको करप्शन केस में अंदर डालो। और जब वही अपोजिशन जो है रूलिंग गवर्नमेंट बन जाएगी तो तोते की तरह सीबीआई जैसे तोते से कंपैरिजन किया था, यहाँ डीवीएसी का कंपैरिजन आनंद वेंकटेश जी ने किया है कैमिलियन से, गिरगिट से, वो रंग बदल लेते हैं। और ऐसा रंग बदलते हैं कि पहले 173 में जो फुल फ्लैश चालान आया था और स्पीकर ने भी, क्योंकि ये मिनिस्टर का मामला है तो SANCTION दिया था, अब 173 सबसेक्शन 8 की सीआरपीसी की पावर मिसयूज करते हुए वही डीवीएसी, वही कैमिलियन डीवीएसी फिर फर्दर इन्वेस्टिगेशन कंटिन्यू करती है। और फर्दर इन्वेस्टिगेशन जो है उसकी एप्लीकेशन कौन दे रहा है? खुद एक्यूज पर्सन्स, यानी क्रिमिनल लॉ में ऐसा अननोन है, लेकिन ये सारी बातें सीजीएम साहब इग्नोर कर रहे हैं। और जबकि ये प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट का मामला है, यहाँ स्पेशल कोर्ट होना चाहिए पीसी एक्ट के अंदर, लेकिन उसके बावजूद सीजीएम साहब इसको एंटरटेन कर रहे हैं और एक्यूज की एप्लीकेशन अलाउ करके फर्दर इन्वेस्टिगेशन करवा रहे हैं। फर्दर इन्वेस्टिगेशन जब हो जा रहा है तो वही अच्छा खासा केस कैंसिलेशन में बदल रहा है, लेकिन वो कैंसिलेशन सीजीएम के आगे नहीं, स्पीकर साहब जो जज के रोल में बैठे हुए हैं उनके आगे पेश किया जा रहा है। सीजीएम साहब की जगह स्पीकर साहब कह रहे हैं कि अरे इन तिलों में तेल नहीं है, SANCTION विड्रॉ करता हूं। अरे वाह, DL Rangotha versus state of Madhya Pradesh 2015 supreme court की जजमेंट भी स्पीकर साहब भूल जाते हैं कि एक बार अगर आप SANCTION दे देते हैं तो आप उसको विड्रॉ नहीं कर सकते। ये सारा आई वॉश फिल्मों में, जॉली एलएलबी में नहीं, ये एक स्टेट ऑफ तमिलनाडु में लगातार हो रहा है। डिसप्रोपोर्शनेट इनकम यानी कि 374 गुना, यानी आप जब नेता बने तो एक रुपया था और अब आपकी तनख्वाह जो है उसको तो माइनस करते हैं, उसके अलावा 374 गुना आपके पास अनअकाउंटेबल मनी है। और फिर भी आपने देखा किस तरीके से जब आप रूलिंग गवर्नमेंट हो तो अपोजिशन को तंग करने के लिए डीवीएससी को यूज करते हो। डीवीएससी बिल्कुल इंडिपेंडेंट दिमाग नहीं लगाती, जैसा मालिक बोलता है, पॉलिटिकल बॉस बोलता है। जब अपोजिशन पार्टी की ही सरकार आती है तो आप 173 एट की पावर मिसयूज करते हो। स्पीकर अपने आप को जज बन जाता है, जज भी सारे लॉ को ताक में रखकर एक्यूज की बातें मानने लग जाता है और इसीलिए SUO MOTU COGNIZANCE 397, 401, आर्टिकल 227 में लेना जरूरी हो गया था। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने डांट लगाई, द वे प्रोसिक्यूटर काम कर रहे हैं, विड्रॉल की एप्लीकेशन दे रहे हैं और क्योंकि अभी चार्ज फ्रेम नहीं हुआ था तो उन एक्यूज को विड्रॉ भी कर दिया जा रहा है with the effect of discharge. और ये सारी बातें जो हो रही हैं वो किस बेसिस पे हो रही हैं कि 173 सबसेक्शन 8 में क्योंकि अब कैंसिलेशन बना दिया है तो जो जनाब ने कॉग्निजेंस लिया था वो तो इनफ्रक्चुअस हो गया। और ये बात हैरानी की बात है कि सीजीएम साहब भी माने जा रहे हैं, जबकि यहाँ स्पेशल कोर्ट को ये चीज़ें एंटरटेन करनी चाहिए थी, यहाँ सीजीएम साहब कर रहे हैं। और जो कोई ईमानदार पहले जजेस थे स्पेशल कोर्ट जो इसको एंटरटेन कर रहे थे और सरकार को लग रहा था ये हमारे टोपे नहीं चल रहा, तो आप ऑनरेबल हाई कोर्ट के पास जाते हैं, उसकी ट्रांसफर करवा लेते हैं किसी और के पास। ऑनरेबल हाई कोर्ट भी बिना दिमाग लगाए मैकेनिकली उस केस को ट्रांसफर कर देती है। ये सारी बातें ऑनरेबल जस्टिस आनंद वेंकटेश जी ने SUO MOTU COGNIZANCE लेते हुए कहा। इस तरह के, के प्रो एक्टिविज्म से आपके कमेंट क्या हैं कि जो राजस्थान में गहलोत साहब ने किया और जुडिशरी को बदनाम करने की एक बात कही, क्या रिस्पेक्ट जुडिशरी की बढ़ नहीं जाती? इस तरह का ऑनरेबल जस्टिस आनंद वेंकटेश जी का जो प्रो एक्टिविज्म था, जहां पर लॉ फेल हो गया, न्याय फेल हो गया, लॉ लेकिन टेक्निकली पास हुआ, तो उसमें भी आर्टिकल 142 के सुप्रीम कोर्ट की पावर की जरूरत नहीं पड़ी। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने सीआरपीसी में ही 397 401 में अपनी पावर को यूज़ किया, आर्टिकल 227 में यूज़ किया और अब इसमें रीट्रायल की डायरेक्शन दी गई। Thank you.